नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Brain Bucks India के यूट्यूब चैनल पे। दोस्त, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम होगा Mirror Image, दर्पण प्रतिबिंब। दर्पण में चित्र देखना, कोई आकृति दी गई होगी उसका हमें दर्पण में इमेज फाइंड आउट करना है, दर्पण प्रतिबिंब बताना। अब सबसे पहले इसके थोड़े से बेसिक्स को जान लो, थोड़े से बेसिक्स को जानते हैं। बेसिक्स में क्या है दोस्त, जब हम अपने आप को जब हम अपने आप को मिरर के सामने देखते हैं तो हमें क्या दिखता है दोस्त? हमारा राइट का लेफ्ट दिखता है और लेफ्ट का राइट दिखता है। बस इतना सा ध्यान रखना। क्या मिरर में आपको अपना सर नीचे पैर ऊपर दिखाई देते हैं? बिल्कुल भी नहीं दोस्त, केवल राइट का लेफ्ट दिखाई देता है और लेफ्ट का राइट। हमारा अप डाउन कोई चेंज नहीं होता, सिर्फ इतना सा ध्यान रखो, बाकी ये सारा चैप्टर खत्म हो जाता है यहीं पे कि केवल राइट का लेफ्ट और लेफ्ट का राइट, बस इतना सा कॉन्सेप्ट है इसका। तो चलिए सबसे पहले अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर को हम देख लेते हैं। ए बी सी डी जो ए टू जेड लेटर्स होते हैं उसका Mirror Image कैसे बनता है। तो सबसे पहले आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे दे रखा है दोस्त, लेटर्स दे रखे हैं, फिर उसका Mirror Image दे रखा है। अब सबसे पहले हम चेक करते हैं ए में। ए में अल्फ़ाबेटिकल का जो फर्स्ट लेटर है ए, उसमें कोई चेंज नहीं होता, मिरर में कोई चेंज नहीं होता, ठीक है, एज इट इज. बी कैसे शेप में हो गया, रिवर्स हो गया, सी भी रिवर्स हो गया, डी भी रिवर्स हो गया, ई भी रिवर्स हो जाता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से आकृति बनती है। एफ को देखते हैं तो एफ भी रिवर्स में बदलता है। जब हम जी को चेक करते हैं, जी को चेक करते हैं तो जी वाला भी चेंज हो जाता है, राइट का लेफ्ट हो जाता है, लेफ्ट का राइट हो जाता है, लेफ्ट का राइट हो जाता है। एच में कोई चेंज नहीं होता, आई में कोई चेंज नहीं होता। अब जे को ध्यान से देखो, जो यहाँ पे, जो यहाँ पे कुछ इस तरीके के से था वो चेंज हो गया, उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई, डायरेक्शन चेंज हो गई। के में बिल्कुल चेंज हो रहा है, एल में चेंज हो रहा है, क्या एम में चेंज हो रहा है दोस्त? नहीं हो रहा, एम में चेंज नहीं हो रहा। इसके बाद में हम वापस से देखते हैं, एन को देखते हैं, एन को चेक करते हैं, क्या एन में कोई चेंज है? एन में बिल्कुल चेंज है, एन में चेंज है, जो फेस है वो एकदम अपोजिट डायरेक्शन में चला गया। ओ में कोई चेंज नहीं है, पी में चेंज है, क्यू में भी चेंज है, आर भी चेंज हो जाता है, एस का भी चेंज हो जाता है। एस का जो मुंह इधर है, इस डायरेक्शन में है, यहाँ पे सपोज ये राइट में है तो ये अब की बार कैसे हो गया, लेफ्ट में हो गया।
लेफ्ट में हो गया। ये मुंह किधर आ गया, लेफ्ट साइड को आ गया। टी में कोई चेंज नहीं होता, यू में कोई चेंज नहीं होता, साथ के साथ वी डब्ल्यू एक्स वाई में चेंज नहीं होता, वी में चेंज नहीं, डब्ल्यू में चेंज नहीं, एक्स में चेंज नहीं, वाई में चेंज नहीं, ठीक है। ऐसे यू में चेंज नहीं, टी में चेंज नहीं। तो कितने लेटर्स, हम आपसे क्वेश्चन पूछते हैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर के जो कैपिटल लेटर्स है उनमें कितने लेटर्स की डायरेक्शन Mirror Image के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होती। ये आपका क्वेश्चन है होमवर्क का, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएंगे, इसका जवाब देंगे हमें, ठीक है दोस्त। आगे चलते हैं, आगे क्या कुछ खास लेकर आए हम आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे साथ के साथ आपको स्मॉल लेटर्स, जो स्मॉल लेटर है, जो छोटे छोटे लेटर्स है, उनका भी दोस्त, उनका भी Mirror Image लेकर आए हम आपके लिए। तो छोटे अक्षर भी चेंज हो जाते हैं, कौन कौन से चेंज नहीं होते, बस इतना सा ध्यान रखना है। ओ में कोई चेंज नहीं होता, साथ के साथ आई में कोई, अच्छा के के बाद में एल आता है, एल में कोई चेंज नहीं, आई में कोई चेंज नहीं, ठीक है दोस्त। इसके बाद में, इसके बाद में कौन सा लेटर है, एक्स, एक्स में कोई चेंज नहीं है, डब्लू में कोई चेंज नहीं है, वी में कोई चेंज नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक तो कोई चेंज नहीं है, बाकी सब में चेंज, बाकी सब में चेंज है। टोटल कितने यहाँ पे कितने लेटर हो रहे हैं चेक करो, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः लेटर हो गए। छोटी एबीसीडी में कितने, छः लेटर हो गए जिनमें कोई चेंज नहीं होता, बाकी सब में चेंजेस होता है। हमने आपसे क्या पूछा है, बड़े कैपिटल लेटर्स में कितने लेटर्स ऐसे हैं जिनका Mirror Image डायरेक्शन चेंज नहीं होता, Mirror Image और से जो ओरिजिनल इमेज है वो सेम रहता है, ये बताना है। आगे चलते हैं, इसके बाद में साथ के साथ कुछ एक आप ये भी चेक कर लेना, जो नंबर्स का Mirror Image कैसे बनेगा। देखो जीरो में कोई चेंज नहीं होता, एक का मुंह इस साइड में है तो अब की बार इस साइड में हो गया, ठीक है। लेफ्ट साइड में जो मुंह था, यहाँ से लेफ्ट साइड को जो मुंह था वो राइट साइड में हो गया। दो भी चेंज हो जाता है, दो ऐसे है तो फिर ऐसे हो गया। तीन का मुंह चेंज हो गया, चार का मुंह चेंज हो गया, पाँच का हो गया, छः का हो गया, सात का हो गया, आठ चेंज होता है क्या? नहीं होता। केवल दो नंबर ऐसे होते हैं जिनमें चेंज नहीं होता, बाकी सारे नंबर में चेंज होता है, ध्यान रखना। और ये नौ का भी चेंज हो गया। तो इतने सारी चीज़ें हमने बेसिक्स को देखा। सबसे पहले A B C D capital letters वाली समझी, उसका Mirror Image देखा आप लोगों ने। इसके बाद में स्मॉल लेटर वाली अल्फ़ाबेटिकल जो सीरीज थी उसको देखा, साथ के साथ हमने नंबर्स का भी Mirror Image देखा। अब चलते हैं सवालों पे। अब आते हैं दोस्त आपके सवालों पे। तो आज की क्लास का जो सवाल नंबर पहला है सवाल नंबर पहला आप लोगों की स्क्रीन पे। सबसे पहले एक इमेज दे रखी है और इसका Mirror Image पूछा। अच्छा, Mirror Image में ध्यान रखना, राइट लेफ्ट हो जाता, लेफ्ट वाला राइट हो जाता। और जो इस, अच्छा ये जो सिंबल है यहाँ पे, ये मिरर का साइन है, ठीक है, ये मिरर का साइन है कि इस, अगर इसके ये वाले सिरे जो खुले सिरे इस साइड को है तो आपको उस साइड को ही मोड़ना है, यानी इस तरफ मोड़ना है, आपको पूरा पलट देना। अगर ये सपोज ऐसे आए तो आपको फिर इस साइड मोड़ना, मतलब रिवर्स ऑर्डर में इधर मोड़ देना है। अगर ये ऊपर को हो साइन तो फिर आपको पूरा पलट देना ऊपर। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे आपको दे रखा सर ए और मिरर लगा हुआ है इधर ऊपर, तो अब इसकी आकृति कैसे होगी, रिवर्स हो जाएगा, ए ऐसे बन जाएगा। ठीक है दोस्त, समझ पा रहे हैं? आपको जिधर मिरे-, मिरर का साइन होगा उधर पलट देना है। अगर आपको जैसे एफ दे रखा है, ये एफ दे रखा और मिरर की साइन दे रखी है इस तरफ, तो आपको ऐसे बदल देना, ऐसे मतलब ये यहाँ आ जाएगा, कैसे ऐसे आ जाएगा, ऐसे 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 चेंज हो जाएगा। ठीक है दोस्त, ऐसे चेंज हो जाएगा। अगर मिरर इधर हो, ठीक है, तो भी ये कैसे हो जाएगा, सेम इस डायरेक्शन में हो जाएगा, इस डायरेक्शन में हो जाएगा। तो मिरर में राइट का लेफ्ट होना है, लेफ्ट का राइट, पर जब ऊपर दे रखा तो ऊपर, और जब मिरर का साइन इधर नीचे दे दे तो ये वाटर इमेज का काम करता है। फिर यहाँ पे एफ सीधा का सीधा नीचे आ जाएगा और ये ऐसे बन जाएगा। ठीक है दोस्त, ऐसे बन जाएगा, क्योंकि वाटर का कंसेप्ट हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, उसमें राइट लेफ्ट चेंज नहीं होता, सिर्फ अप और बॉटम चेंज होता है। यहाँ पे सिर्फ हम मिरर की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले सवाल में हम आंसर करने वाले हैं जल्दी से। अब एक बात बताओ, यहाँ पे जो ये लाइन है, ये जो तिरछी है, ये तिरछा कोना पास में होगा, ऐसे होगा, ठीक है। ये यहाँ पे इसके पास में सर्कल जा रहा है तो ये यहाँ पे इसके पास में ही सर्कल आएगा, और ऊपर जाके एक गोल सा सर्कल। तो ऐसी आकृति हमें किस ऑप्शन में मिल रही है? ए में नहीं होगा, क्योंकि ए में तो बदल गया, राइट का लेफ्ट हो जाना, बस इतना सा चेंज होना है। बाकी ऊपर वाला ऊपर ही रहेगा, जो गुब्बारे ऊपर है, जो सर्कल ऊपर है वो ऊपर ही रहेंगे, नीचे नहीं आएँगे। जो पास में है वो पास में ही रहेगा, जो दूर है वो दूर ही रहेगा, ध्यान रखना। ए ऑप्शन गलत हो जाएगा। क्या बी में कोई चेंज हो रहा है? बी में कोई चेंज नहीं हो रहा, तो बी तो वैसे गलत। सी को चेक करो, सी भी गलत हो जाएगा क्योंकि ऊपर वाला सर्कल नीचे नहीं आ सकता। Option number D is the correct answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है? Option number D. पहला सवाल क्लियर है दोस्त, आगे चलते हैं। प्रैक्टिस सही है आपकी, प्रैक्टिस वन बाई वन आप सवालों को सॉल्व करते जाएँगे तो आपके और चीजें आसान होती जाएगी।
अब यहाँ पे ई दे रखा है और मिरर दे रखा है इस साइड, ठीक है। जब इसको हम पलटेंगे पलटेंगे तो ये वाला मुख कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। बस दोस्त इतना सा करना है। कौन से ऑप्शन में मिल रहा है आपको, कौन से ऑप्शन में मिल रहा है वो भी आप चेक करेंगे साथ के साथ। अब यहाँ पे सी ऑप्शन है और एक है डी, एक है सी, एक है डी। तो यहाँ पे आपके कंफ्यूजन आपको होगा, आपको कंफ्यूजन होगा। देखो यहाँ पे ये जो लंबा वाला साइन है, ये वाला साइन, ठीक है, तो यहाँ पे ये वाला साइन लंबे वाला यहीं पे होगा, यहीं पे होगा, और ऊपर वाला छोटा साइन है, ऊपर वाला छोटा साइन है, तो ऊपर वाला छोटा किसमें मिल रहा है, ऑप्शन नंबर डी में मिल रहा है, ऑप्शन नंबर डी में, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। सी इसलिए करेक्ट नहीं होगा, जो ये छोटा वाला साइन है ये ऊपर ही रहना चाहिए, क्योंकि मिरर में ऊपर का नीचे नहीं जाता दोस्त, केवल राइट लेफ्ट चेंज होता है, राइट लेफ्ट चेंज होता है, ठीक है दोस्त, समझ पाए। सी क्यों नहीं होगा, क्योंकि सी में इसकी डायरेक्शन इसने चेंज कर दी। ये देखो यहाँ पे ऊपर छोटा था, यहाँ पे नीचे छोटा हो गया, तो ये गलत हो गया, ठीक है। ये जो इसका एक कोना लंबा निकल रहा है वो इसमें ऊपर कर दिया, इसलिए डी ऑप्शन नहीं होगा, सी ऑप्शन नहीं होगा, सॉरी डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ पाए दोस्त। आगे चले अगले सवाल में, जल्दबाजी में आपको गलत नहीं करना। आगे वाला सवाल ये रहा आप लोगों की स्क्रीन पे, और जल्दी से इसको सॉल्व करेंगे दोस्त, इस सवाल को सॉल्व करने वाले हम। यहाँ पे टी दे रखा है। अब एक बात बताओ, मिरर में टी का ओ हो, टी हो, यू हो, वी हो, डब्ल्यू हो, एक्स हो, ठीक है, साथ के साथ ए हो, इसके साथ में आपके आई दे रखा हो, क्या इनमें चेंज होता है क्या? नहीं चेंज होता दोस्त, कोई चेंज नहीं होता। Option number A is the correct answer of this question, this question. अगर यहाँ पे इसके साइन ऐसे दे देता वाटर का, तो ये जस्ट रिवर्स में हो जाता और कैसे बन जाता ऐसे, ठीक है दोस्त। आगे चले अगले सवाल पे, तो अगला सवाल आप लोगों के लिए ये रहा, ये रहा। जल्दी से इसको केयरफुली बहुत आराम से करना है, बहुत आराम से करना, हमें कोई जल्दबाजी नहीं करनी, हमें कॉन्सेप्ट को पकड़ते हुए धीरे धीरे वन बाय वन करके हमें आगे बढ़ना है, ठीक है दोस्त। यहाँ पे अब देखो सर्कल तो अपनी जगह होगा, सर्कल तो अपनी जगह होगा। अब एक बात बताओ, देखो मिरर के पास में ये जो खड़ी आकृति है ये खड़ी इधर ही रहेगी, ठीक है, जो चीज़ पास में होती है, जो कोना, ये कोना दूर था तो ये कोना भी दूर होगा, ऐसे होगा, ठीक है, और सर्कल पूरा ऐसे होगा। बताओ ऐसी आकृति किसमें दिखाई दे रही, ए में दिखाई दे रही क्या? नहीं दिखाई दे रही। बी में नहीं दिखाई दे रही, सी में भी नहीं है, किसमें है? डी में। हमें, हमने क्या देखा, जो सीधी लाइन है स्ट्रेट, वो स्ट्रेट ही रहेगी, मिरर में स्ट्रेट ही रहती है, ठीक है दोस्त, मिरर में स्ट्रेट ही रहती है। बस बस जो ये जो लेफ्ट में त्रिभुज का ये जो कोना था, ये जो कोना था, ये राइट में बन जाएगा, बस इतना सा चेंज होना है, इतना, ठीक है दोस्त, समझ पाए, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। One by one step to step हम चलेंगे तो हमारे सारे सवाल सही होंगे, कोई गलत नहीं होगा। आगे वाला सवाल ये रहा आप लोगों के लिए, ठीक है, और जल्दी से इस वाले सवाल को हम लोग करने वाले हैं। तो इस वाले सवाल को बताओ, देखो जो चीज़ें पास में होगी, जो ऊपर होगी वो ऊपर ही रहेगी। ठीक है दोस्त, जो ऊपर रहेगी वो ऊपर ही रहेगी, बस राइट का लेफ्ट चले जाना। अच्छा, ये जो त्रिभुज है ये कहाँ है? लेफ्ट में, तो ये कहाँ चला जाएगा? राइट में चला जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बॉक्स बनेगा और ये त्रिभुज ऐसे बनेगा, ये त्रिभुज ऐसे बनेगा। ठीक है दोस्त, और जो ये जो तिरछा है, जो तिरछा सिंबल है वो कुछ ऐसे करके, ठीक है, ऐसे जाएगा। अब यहाँ पे देखने वाली बात है, यहाँ पे देखने वाली बात है, देखो ऊपर एक बिंदु है, ऊपर एक, तो क्या ऊपर दो बिंदु होंगे क्या? नहीं होंगे, तो ए ऑप्शन तो गलत हो जाएगा, ए ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। ठीक है दोस्त, अब ये त्रिभुज सीधा है, क्या सीधा उल्टा हो जाता है क्या? नहीं होता। जो सीधा त्रिभुज होगा उसको कैसे भी आप घुमाओ सीधा ही रहेगा। तो बी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, डी भी गलत हो जाएगा, बी भी गलत हो जाएगा और डी भी गलत हो जाएगा। पास में दो बिंदु है तो पास में ही रहेंगे, पास में ही दो बिंदु रहे। ये देखो पास में दो बिंदु, ऊपर था ऊपर एक बिंदु, और जो त्रिभुज है एज it is सीधा है, पर जितनी दूरी इधर है उतनी ही दूरी इधर रहेगा। ठीक है दोस्त, ये डायरेक्शन थी इसकी, चेंज हो गई, मुंह इसका चेंज हो गया, जो लेफ्ट में था वो राइट में होगा। आगे वाले सवाल को सॉल्व करते हैं। आगे वाला सवाल ये रहा आप लोगों की स्क्रीन पे, और इसको जल्दी से सॉल्व करने वाला हम लोग, इसको जल्दी से सॉल्व करने वाले हम लोग। ठीक है दोस्त, इसको जल्दी से सॉल्व करने वाले, फटाफट से इसका आप लोग आंसर करेंगे इस वाले सवाल का। अब यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे ऊपर दे रखा है, यहाँ पे मिरर दे रखा है। ठीक है, अब ये वाला जो चित्र है ये वाला इस साइड में पलट जाएगा पूरा का पूरा। जो तीर देखो ये जो पास में है ये पास में ही रहेगा, पर इसकी डायरेक्शन कैसे हो जाएगी तीर की, ऐसे हो जाएगी तीर की। और ये जो बाद लास्ट में दो है ऐसे तीर के निशान, ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब कौन सा ऑप्शन एलिमिनेट हो रहा है? बी, उसको तो हटा दो। अब बचे हमारे पास तीन, बचे हमारे पास तीन। अब एक बात बताओ, ये जो पास में है मिरर के, ये जो डार्क सर्कल पास में है, तो ये इस साइड में भी क्या होगा? पास में ही होगा। जब इसको पलटेंगे तो इस साइड में भी पास में होगा। ठीक है, तो डी ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे ये तो दूर चला गया पा, ठीक है, यहाँ पे ये वाला दूर चला गया। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, कौन कौन सा? एक तो ए ऑप्शन, एक सी ऑप्शन। अब ध्यान से देखो, ए में तो एक साइड ये पूरा डार्क सर्कल, पर ये कुछ इस तरीके से दे रखा है एक छोड़ के, तो यहाँ पे भी कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा। C option is the correct answer of this question. C option यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा दोस्त। समझ पाए कैसे करा?
यहाँ पे देखो ये मिरर था, इसको इस साइड में बदलना है, ठीक है, इस साइड में पटकना। ये राइट में है तो इसको लेफ्ट में पटकना। जो एरो हो जाएगा वो ऐसे हो जाएगा, ठीक, ठीक है, तिरछा, यहाँ पे तिरछा हो जाएगा। अब जो चीज़ पास में है, जो ब्लैक सर्कल, जो आधा ब्लैक सर्कल है लीफ का, वो पास में ही रहेगा, वो पास में, वो इस साइड में रहेगा, ठीक है दोस्त। और जो दूर वाला है ब्लैंक वाला, वो दूर ही रहेगा। तो सी ऑप्शन, इसको केवल सी ऑप्शन करेक्ट कर रहा है जो हमारा राइट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त। अगला सवाल ये रहा आप लोगों की स्क्रीन पे और जल्दी से इसको सॉल्व करेंगे आप लोग। तो यहाँ पे हमें नंबर दे रखे हैं, यहाँ पे हमें नंबर दे रखे हैं, नंबर की डायरेक्शन चेंज होती है दोस्त। सारे नंबर है, इनका मुंह किधर हो जाएगा, जो लेफ्ट में है वो राइट में देखने लग जाएंगे। तो सबसे पहले जो दूर है, देखो जो पास में है वो पास में ही रहेगा, छः, ठीक है, छः सबसे पहले ऐसे हो जाएगा। जो चार था, जो चार था वो अब कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ठीक है, चार। फिर दो का नंबर आता है, दो उधर देख रहा था, अब की बार इधर देखेगा, अब की बार इधर देखेगा। पहले, पहले इस साइड देख रहा था, अब की बार इस साइड देखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम, हमें छः, चार और पाँच, ये मिरर के पास, जो पास वाला है वो पास में ही रहेगा, जो दूर वाला है वो दूर ही रहेगा, ठीक है, दूर ही रहेगा। तो चेक करो कौन से ऑप्शन में, देखो सात, सी वाला गलत हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। जो यहाँ पे फिर, फिर हमारे पास आते हैं, चेक करो ए ऑप्शन, बी ऑप्शन और डी ऑप्शन को। देखो सात की डायरेक्शन चेंज होगी, ए में चेंज नहीं हो रही तो ए भी गलत हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। और तीन और पाँच की डायरेक्शन इसमें चेंज नहीं हो रही तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन, डी ऑप्शन भैया करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन से हमने सॉल्व कर दिया, सबकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, सबकी, पर जिन जिन में डायरेक्शन चेंज नहीं हुई वो सारे गलत हो जाएंगे और जो बचा हुआ ऑप्शन होगा वही आपका करेक्ट आंसर होने वाला। सारे पलट जाएंगे दोस्त, सारे जो पास में है, बस इतना सा ध्यान रखो, जो चीज़ आपके पास में है वो पास में ही रहेगी, बदलने के बाद में बस उसकी डायरेक्शन बदल जाएगी, राइट का लेफ्ट हो जाएगा। अगला वाला सवाल ये रहा आपका और इसको सॉल्व करो दोस्त, इस सवाल को। यहाँ पे क्या है हमारे पास, देखो ए बी और सी है। क्या ए में कोई चेंज होता है? मिरर में नहीं होता, ए में कोई चेंज नहीं होता। बी की डायरेक्शन चेंज होगी, बिल्कुल होगी। सी की डायरेक्शन चेंज होगी, बिल्कुल होगी। तो देखो ए ऑप्शन में बी की डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही, गलत हो जाएगा। बी में भी चेंज नहीं हो रही, गलत हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास बचता है एक तो सी ऑप्शन और एक डी ऑप्शन। पर सी और डी को ध्यान से देखो, जो बी होता है उसमें ऊपर वाला पार्ट छोटा होता है और नीचे वाला ये वाला पार्ट बड़ा होता है, ठीक है। तो जब ये राइट का लेफ्ट बदलता है तो ये कुछ ऐसे हो जाएगा, ऊपर तो छोटा ही रहेगा, नीचे।
जो यहाँ पे ध्यान क्या देने वाली चीज़ है, केवल राइट का लेफ्ट बदलना, ऊपर नीचे का चेंज नहीं करना। जो मोटा वाला पार्ट है, बड़ा वाला पार्ट, वो नीचे ही रहेगा। पर यहाँ पे जो डी ऑप्शन है, इसमें बी का, बी का जो नीचे वाला पार्ट है वो कहाँ कर दिया इस इन, इन्होंने ऊपर कर दिया, तो ये वाला इसलिए गलत हो जाएगा। तो कौन सा option, C option is the correct answer of this question. इस क्वेश्चन का समझ पाए कैसे करें हमने भाई, जो ए और बी ऑप्शन तो हमने देखते ही क्रॉस कर दिया। क्यों क्रॉस कर दिया? क्योंकि उनमें बी बदल नहीं रहा था, एक में बी नहीं बदल रहा था, एक में बी और सी दोनों नहीं बदल रहे थे। अब बचा कौन सा हमारे पास ऑप्शन, सी और डी। तो सी और डी को जब हमने चेक करा तो यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे बी जो इस तरीके से देख रहा है मिरर में कुछ ऐसे दिखाई देगा, पर ये जो बड़ा वाला पार्ट है ये नीचे ही रहेगा। पर यहाँ इन्होंने क्या कर दिया, यहाँ पे इन्होंने बड़ा वाला पार्ट कर दिया ऊपर और छोटा वाला पार्ट कर दिया डी में नीचे। ध्यान से देखो तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चले दोस्त अगले वाले सवाल पे। अगले वाला सवाल ये रहा आप लोगों के पास और इसको आप जल्दी से सॉल्व करेंगे। आपको दे रखा है एक मिरर, ठीक है, मिरर नाम दे रखा है आपको, मिरर दे, दे रखा है, इसको आपको चेंज करना है, इसको आपको चेंज करना है, राइट टू लेफ्ट करना। बस ध्यान इतना रखना, मिरर का Mirror Image में चेंज कर देना, कहीं आप इसको जल दर्पण, जल, जल प्रतिबिंब मत बना देना दोस्त, जल प्रतिबिंब मत बना देना। सबसे पहले सॉल्व करते हैं। देखो यहाँ पे मिरर होगा, जो एम जो पास वाला है वो पास में ही रहेगा, बस इतना सा ध्यान। आर है तो आर ऐसे बन जाएगा, ठीक है। ओ में कोई चेंज नहीं होता, ओ में कोई चेंज नहीं होता। फिर से आर आ रहा है वो ऐसे हो जाएगा, फिर से आर आ रहा है वो सेम ऐसे हो जाएगा, मुंह चेंज हो जाएगा। और फिर आई में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। और एम में, एम में भी कोई चेंज नहीं होगा। देखो चेक करो कौन से ऑप्शन में आ रहा है, कौन से ऑप्शन में आ रहा है। देखो कैसे एलिमिनेट करते हैं, सी तो गलत हो जाएगा क्योंकि सेम चीज़ें हैं, सेम चीज़ें हैं, सी गलत हो जाएगा। बी में चेक करो, पहले वाला आर सेम डायरेक्शन में, बी भी एलिमिनेट हो जाएगा। और ए में भी एक आर बिल्कुल सेम डायरेक्शन में, ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। तो कौन सा option, D option is the correct answer of this question. इस क्वेश्चन का कौन सा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। सही है, आगे चलें, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं अगले वाले सवाल पे। यहाँ पे आपको दे रखा आर जे चौदह एस बी नब्बे, इसको चेंज करना, इसको चेंज करना। अब ध्यान से देखो, देखो यहाँ पे मिरर है, जो चीज जो पास में है वो पास में रहेगी। सबसे पहले जीरो, फिर आ जाएगा क्या, नो, तो नो कैसे बन जाएगा, ऐसे बन जाएगा, दूसरी तरफ देखते हुए बन जाएगा। फिर बी दे रखा है तो बी कैसे बन जाएगा, ऐसे बन जाएगा। एस, एस की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, एस कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा बिल्कुल। और फिर फोर दे रखा है तो फोर कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। पर आप यहाँ ऑप्शन डील करा करो, ऑप्शन से सोल्व करो। देखो ए ऑप्शन में बी चेंज नहीं हो रहा, एस चेंज नहीं हो रहा तो एलिमिनेट हो जाएगा। बी ऑप्शन में एस चेंज नहीं हो रहा, एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते, एक सी बचता है और दूसरा डी बचता है। पर डी में ध्यान से देखो जो चार नंबर है वो एज इट इज़ है, एक नंबर भी एज इट इज़ है, तो जो चौदह है उसमें कोई चेंज नहीं हो रहा तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन, सी ऑप्शन। ऐसे वाले सवालों में आप ऑप्शन से एलिमिनेट कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं। बस आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है दोस्त, आपका कोई सवाल Reasoning में गलत नहीं होने वाला है। आगे चलते हैं अगले वाले सवाल पे। ये रहा अगले वाला सवाल, थोड़ा सा बड़ा है, यहाँ पे इसको सॉल्व करो दोस्त। सितंबर लिखा हुआ है S E P T E M B A R और मिरर दे रखा है, इसको चेंज कैसे करें। अच्छा, जो चीज़ पास में है ऑप्शन से एलिमिनेट करना सीखो। ऑप्शन से देखो पी यहाँ पे है, पी यहाँ पे सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं, एलिमिनेट क्योंकि चेंज होता है पी, चेंज होता है पी। फिर ऑप्शन नंबर, अब आपके पास दो तीन ऑप्शन एक साथ उठाओ। देखो यहाँ पे एम है, एम में कोई चेंज नहीं होता, पर यहाँ पे डी में डब्लू बना रखा है तो ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। जो सी ऑप्शन है यहाँ पे बी को कोई चेंज नहीं कर रहा तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो गया, option number B is the correct answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर बी। ऑप्शन से ऐसे सवालों को हम ऑप्शन से करेंगे डायरेक्ट, जो चेंज नहीं हो रहा उसको एलिमिनेट खत्म करते जाएंगे और फिर आगे बढ़ते जाएंगे। आगे वाला सवाल, तो बस आज के लिए इतना ही, बहुत सारे हमने सवाल कर लिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।